नमस्कार दोस्तों, पिछले video में जैसा कि मैं वादा किया था, उसके अनुसार सोने के गहने पर लगने वाले BIS hallmark के बारे में नवीनतम जानकारी के साथ मैं आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ। भारत के नवीनतम आदेश के अनुसार दिनांक 16 जून 2021 से भारत में केवल हॉलमार्किंग वाले ही सोने के जेवर बिकेंगे। इसका अर्थ यह हुआ कि दिनांक 16 छह 2021 से बिना हॉल मार्किंग के सोने के जेवर भारत में बिकने बंद हो जाएँगे। इसके बारे में अति महत्वपूर्ण जानकारी मैं बाद में दूँगा। पहले अपने देश में सोना कितना महत्वपूर्ण स्थान रखता है, इसकी बात करता हूँ। भारत में सोने के लेकर महिलाओं की दीवानगी किसी से छिपी नहीं है। सोना समाज में न केवल रुतबे का प्रतीक है, बल्कि इसे निवेश का बेहतरीन साधन भी माना जाता है। भारत में लड़की की शादी हो और सोने के आभूषण की खरीद न हो, ऐसा संभव ही नहीं है। अक्षय तृतीया और धनतेरस जैसे पर्वों में लोग धार्मिक मान्यताओं के चलते सोना खरीदते हैं, परंतु आप जो सोना खरीदते हैं, क्या वो खरा है? वैसे हर दुकानदार ये दावा करता है कि उनके दुकान के सोने के गहने बिल्कुल खरे हैं और उनकी बातों का विश्वास कर लोग गहने की खरीदारी कर भी लेते हैं। परंतु जब किसी कारणवश लोग उसे बेचने या बदलने के लिए जाते हैं तो पता चलता है कि उनके सोने खरे नहीं हैं। ऐसी स्थिति में लोग ठगे हुए महसूस करते हैं। इसी ठगी के शिकार से बचने के लिए वर्ष 2000 से सोने के गहने एवं 2005 से चांदी के गहने के लिए भारत सरकार के द्वारा हॉल मार्किंग का नियम बनाया गया था और इस कार्य को बनाने एवं मॉनिटर करने का काम भारत के राष्ट्रीय स्तर की संस्था भारत मानक ब्यूरो या ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स या संक्षेप में BIS के द्वारा किया जाता है। अतः इस संस्था के द्वारा गहने को दिए गए सर्टिफिकेट को BIS hallmarking कहते हैं। वर्तमान में भारत में लगभग 40 परसेंट गहने ही हॉलमार्क्ड होकर बिकते हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि भारत में अभी कुल गहने का 60 प्रतिशत बिना हॉलमार्क के ही बिक रहे हैं। इससे स्पष्ट होता है कि भारत में बिक रहे 60 परसेंट गहने की कोई गारंटी नहीं है कि वे खरे हैं या नहीं हैं। BIS के वेबसाइट के अनुसार दिनांक 1 जनवरी 2021 तक कुल तैतीस हजार चार सौ।
ज्वेलर्स BIS का रजिस्ट्रेशन लिए हुए हैं। भारत सरकार के ताजा घोषणा के अनुसार सोने के सभी गहने पर BIS hallmarking दिनांक 16 जून 2021 से अनिवार्य कर दिया गया है। इसका अर्थ यह हुआ कि दिनांक 16 जून 2021 से बिना हॉल मार्किंग के सोने के गहने अब नहीं बिकेंगे। दिनांक 16 जून 2021 से भारत में केवल 14 कैरेट, 18 कैरेट और 22 कैरेट के ही सोने के ज्वेलर्स बिकेंगे। दोस्तों, अब मैं एक महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूँ जो प्रत्येक व्यक्ति को जानना चाहिए। जब आप किसी दुकानदार दुकान में सोने के गहने खरीदने जाएँगे तो आप पहचान कैसे करेंगे कि गहना हॉलमार्क्ड है या नहीं? दुकान में जब आप गहना पसंद कर लें तो दुकान से मैग्नीफाइंग ग्लास की मांग करें। प्रत्येक हॉलमार्क सर्टिफाइड ज्वेलर्स के पास मैग्नीफाइंग ग्लास रहता है। जब आप मैग्नीफाइंग ग्लास से गहने को देखेंगे तो उसमें लेजर से बने चार निशान दिखाई देंगे। पहला BIS का तिकोना निशान, दूसरा गोल्ड का purity जैसे 916 या 750 या 585, तीसरा हॉल मार्किंग केंद्र का लोगो और चौथा ज्वेलर्स का लोगो। हॉल मार्किंग केंद्र का मतलब वह कार्यालय जो सोने के शुद्धता को मापता है। इस कार्यालय का रजिस्ट्रेशन BIS के द्वारा किया जाता है। वैसे अगर आप दिनांक 31/12/2016 तक हॉलमार्क गहने खरीदे हों तो उसमें एक अतिरिक्त पहचान होगा और वह पहचान है हॉल मार्किंग का ईयर। अतः इसमें चार के स्थान पर पाँच निशान होगा। अब हम बताते हैं कि BIS 916 का क्या अर्थ है। BIS 916 का अर्थ है 22 कैरेट हॉलमार्क्ड गोल्ड। फलतः 22 कैरेट गोल्ड मतलब 22 24 में से 22 भाग गोल्ड और दो भाग अन्य धातु। इसका तात्पर्य किसी गहने का वज़न यदि 24 ग्राम है तो उसमें सोना 22 ग्राम है और 2 ग्राम अन्य धातु है। इसलिए जब 24 में 22 का परसेंटेज निकालते हैं तो वह 91.6 होता है। इसलिए 22 कैरेट को 916 दर्शाया जाता है। इसी प्रकार BIS 750 का मतलब 18 कैरेट हॉलमार्क गोल्ड और BIS 585 का मतलब 14 कैरेट हॉलमार्क गोल्ड होता है।
अतः भविष्य में यदि आप सोने के गहने खरीदने जाते हैं तो इन बातों पर ध्यान अवश्य दें। ज्वेलरी के दुकान के गेट पर यह देख लें कि वहाँ BIS रजिस्ट्रेशन के प्रमाण स्वरूप लोगो लगा है या नहीं। गहना खरीदने से पूर्व दुकानदार से मैग्नीफाइंग ग्लास मांगें और जैसा कि पूर्व के स्लाइड में बताया गया है, उसके अनुसार गहने में अंकित हॉलमार्क और अन्य मार्किंग की जाँच कर लें। सोने के गहने के लिए hallmarking कॉस्ट पैंतीस रुपया और जीएसटी प्रति पीस एक रुपया प्रति पीस से अधिक न दें। चांदी के गहने के लिए यह दर पच्चीस रुपये प्लस जीएसटी प्रति गहने ही देना है। दुकानदार से खरीद का बिल अवश्य लें, जिसमें सारा डिटेल्स जैसे hallmarking कॉस्ट, गहने का वज़न, कितने कैरेट का गहना है आदि वर्णित होना चाहिए। इतनी सावधानी के बाद भी यदि खरीदे हुए गहने खरे नहीं हैं तो आप इसकी शिकायत BIS के वेबसाइट पर कर सकते हैं। मोबाइल ऐप BIS care या BIS के website W W W dot B I S dot G O V dot in के कंज्यूमर इंगेजमेंट पोर्टल पर कंप्लेंट फ़ाइल कर सकते हैं। वैसे आपके गहने सही हॉलमार्क्ड हैं या नहीं, इसके लिए आप BIS के द्वारा मान्यता प्राप्त टेस्टिंग एवं हॉल मार्किंग सेंटर के पास जाकर इसकी सत्यता परख सकते हैं और इसके बाद BIS के पास शिकायत दर्ज कर सकते हैं। आपको hallmarking टेस्टिंग के लिए नियमानुसार फ़ीस देना होगा। अगर सोने की शुद्धता में कमी पाई जाती है तो सोने के वज़न में जितनी कमी होगी, उसकी कीमत से दोगुना हर्जाना आपको मिल सकता है। रजिस्टर्ड ज्वेलर्स एवं BIS के द्वारा मान्यता प्राप्त hallmarking एवं टेस्टिंग सेंटर का लिस्ट BIS के वेबसाइट पर उपलब्ध है, जिसे आप देखकर उचित निर्णय ले सकते हैं। आशा है ये उपयोगी video आपको पसंद आया होगा। आपके कमेंट्स एवं सुझाव का हमें इंतज़ार रहेगा। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।